हेलो फ्रेंज दोस्तों आपने अक्सर देखा होगा कि बाहर की यानि की आउट ओफ इंडिया की महिलाएं कई बार अपने चेहरे को उतने अच्छे तरीके से मेंटेन नहीं कर पाती हैं जितना की भारतिय महिला यानि की इंडियन विमिन्स अपने आपको एफर्टलेसली कर लेती हैं दोस्तों बाहर की महिलाएं अपने चेहरे को अच्छा बनाने के लिए ज्यादा से ज्यादा ब्यूटी प्रोडक्स और मेकप पफोकस करती हैं या फिर अगर इस से ज्यादा भी उन्हें किसी चीज की जरुट हो तो वो सर्जरी करवा लेती हैं लेकिन क्या आप जानते हैं इंडियन वुमिन्स बिना सर्जरी के भी सालों साल तक जवा दिखाए लेती हैं अब आप सोच रहे होंगे कि भारत के बाहर इतनी development होने के बावजूद भी वो महिलाएं अपने आपको maintain नहीं कर पाती हैं अब इसका राज बिलकुल सीधा सा है भारती महिलाओं के पास काम काज काफी ज्यादा होता है वो घर के काम समभागती हैं ऑफिस के काम समभागती हैं हाला कि ये दोनों चीज़े आउट ओफ इंडिया की महिलाएं भी करती हैं क्योंकि महिलाओं का काम चाहे इंडिया का हो या बाहर का हो एक जैसा ही होता है लेकिन जब बात आती है सुन्दर्ता को परखने की तो इंडियन विमन्स हमेशा घरेलू उसको पर ज्यादा फोकस करती है और अगर उनके घरेलू उसके हिट हो जाते हैं तो अपने चहरे को चमकाने के लिए वो जड़ा सा मेकप भी अपने चहरे पर लगा लेती है चलिए आज जानता है कुछ ऐसी चीज़ों के बारे में जो आट उफ इंडिया की महिलाई कभी भी नहीं सोचती है और ना ही उन्हें घरेलू तरीकों में ढाल कर अपने चहरे पर इस्तिमाल करती है जैसे की केसर दोस्तो केसर कितना रिच ड्राइफ रूट है ये हर कोई जानता है अगर केसर का फेस पैक हम अपने चहरे पर और बॉड़ी पर लगाएं तो हमारे चहरे और बॉड़ी की रंगत वैसे ही काफी निखर जाती है और चहरे को सॉफ्ट बनाने के लिए काफी अच्छा है इसलिए दोस्तो यही कहा जाता है कि भारते महिलाएं किचन से ही कई ऐसे ब्यूटी एलेमेंट्स उठा लेती है जिनकी वज़े से उनका बाजार जाकर कॉस्मेटिक की शॉप पर जाने का समय भी बचता है और वो अपने मने को भी सेव कर लेती है इसलिए वो हमेशा सुन्दर और जमा दिखाई देती है तो दोस्तो यही राज है भारते महिलाओं को हमेशा सुन्दर दिखने का मेरी ब्यूटी और हेल्च से रिलेटिड वीडियो को देखने के लिए यूट्यूब पर लाइप, शेर और सब्सक्राइब कीजिए